तो आइए स्टूडेंट्स स्टार्ट करते हैं अपनी आज की क्लास, जिसमें हम आगे बढ़ाएंगे मैथ्स का topic time and distance. So students, time and distance में Practice Questions की सीरीज चल रही है, जिसमें आज हम कंटिन्यू करेंगे कुछ नए Practice Questions के साथ। सो आज की क्लास में हम एवरेज स्पीड के ऊपर भी कुछ क्वेश्चंस करेंगे और उससे पहले जो बेसिक फॉर्मूले मैंने आपको बताए थे टाइम, डिस्टेंस और स्पीड को लेके, उन पे भी कुछ क्वेश्चंस आएंगे। तो आइए स्टूडेंट्स देखते हैं कि पहले क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है। सो आप यहां देख सकते हैं स्टूडेंट्स, सबसे पहले क्वेश्चन में है in what time can Sonali cover a distance of 400 metres if she runs at a speed of 20 kilometre per hour. तो अगर क्वेश्चन में आप देखें, पूछा क्या है आपसे, देखिए टाइम पूछा है, इन व्हाट टाइम। तो टाइम पूछा है तो आपको जाहिर सी बात है दो चीज, दो चीजें दी होंगी उन्होंने। कौन कौन सी दो चीजें दी हैं यहां पर आप देख सकते हैं, एक तो डिस्टेंस दे दी है, ठीक है, और उसके बाद यहां पर टाइम जो स्पीड है वो भी दी है, ठीक है ना। तो टाइम निकालने के लिए हमको जो बाकी दोनों चीजें चाहिए थी वो तो दी हुई है, लेकिन अगर आप ध्यान से देखें स्टूडेंट्स तो यहां पर किलोमीटर पर आवर में दी हुई है स्पीड और यहाँ पे जो डिस्टेंस दिया हुआ है मीटर में दिया हुआ है, तो यहाँ पे थोड़ा सा बदलाव करना पड़ेगा। और ऊपर से यहां पर आप देख सकते हैं जो ऑप्शन दिए हुए हैं वो मिनट में दे दिए हैं, ना ही सेकंड में दिए ना ही आवर में दिए। तो दो बदलाव करने पड़ेंगे। तो पहले हम क्या करते हैं, पहले हम आंसर तक पहुंचते हैं, उसके बाद आंसर को मिनट में चेंज करने की कोशिश करेंगे। तो स्टूडेंट्स यहां पे देखिए आपको डिस्टेंस दिया हुआ है 400 मीटर, 400 मीटर का डिस्टेंस है, स्पीड आपको दी हुई है 20 किलोमीटर पर आवर। तो इसको हम चेंज कर लेते हैं मीटर पर सेकंड में, तो इसको फाइव अपॉन एटीन से मल्टीप्लाई कर दो। अब ये दोनों कटते हैं 2 से, तो ये हो गया 10 और ये हो गया 9, तो इसका मतलब ये हो गया fifty upon nine metre per second, ठीक है। तो देखो ये भी मीटर में आ गया, ये भी मीटर में आ गया। अब हम इसको फॉर्मूले में पुट करेंगे। तो ये स्टूडेंट्स टाइम का फॉर्मूला क्या होता है, डिस्टेंस डिवाइडेड बाय स्पीड, ठीक है। तो डिस्टेंस क्या दिया हुआ है 400, डिवाइड कर दो उसको स्पीड से, मतलब फिफ्टी अपॉन नाइन। अब आपको पता ही है रेसिप्रोकल हो जाता है और मल्टीप्लाई में चेंज हो जाता है, ठीक है। तो 9 ऊपर आ गया, 50 नीचे आ गया। अब इसको अगर आप काटे तो 8 आएगा और 8 9 होता है 72, 8 9 से क्या होता है स्टूडेंट 72। और ये क्या है, ये सेकंड्स है, है ना, टाइम निकाला हमने। तो स्टूडेंट्स अब सेकंड्स को मिनट में चेंज करना है हमको, क्योंकि ऑप्शन जो है वो मिनट में दिया हुआ है। बड़ा आसान है, कैसे चेंज करते हैं हम लोग, इसको डिवाइड करते हैं। देखो छोटा ही करना होगा ना, आंसर तो कम ही आना है, क्योंकि सेकंड ज्यादा होते हैं तो मिनट कितने होंगे, कम होंगे। तो कम होने के लिए हमको इसको 60 से डिवाइड कर देना, ठीक है, 60 से मल्टीप्लाई मत कर देना यहाँ पर। तो यहाँ पर जो टाइम आएगा, अब इसको हम देखो 12 से काटेंगे, 12 6 और 12 5, इसको मिक्स फ्रैक्शन में चेंज कर दो तो 1 होल वन अपॉन फाइव मिनट्स आंसर आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो करेक्ट है। क्लियर? स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं।
सो आइए स्टूडेंट्स क्वेश्चन टू की तरफ बढ़ते हैं। लिखा है a man completes thirty kilometre of journey at six kilometre per hour. तो पहली लाइन अगर हमने पढ़ी तो इसमें हमको समझ आ रहा है कि यहाँ पे एक डिस्टेंस दिया हुआ है थर्टी किलोमीटर और ये जो डिस्टेंस है उसने इस स्पीड में ट्रेवल किया, ठीक है। तो डिस्टेंस और स्पीड दे दी है, ठीक है। And the remaining forty kilometre of the journey in five hours. और जो दूसरा भाग था जर्नी का जो कि चालीस किलोमीटर लंबा था वो उसने पांच घंटों में पूरा किया। तो अगर यहां पे देखो तो पहले पार्ट में डिस्टेंस और स्पीड दी हुई है, दूसरे पार्ट में डिस्टेंस और टाइम दिया हुआ है, ठीक है। His average speed for the whole journey, तो आपसे पूछा है कि इसकी एवरेज स्पीड पूरी जर्नी की क्या होगी। एवरेज स्पीड मतलब औसत जो उसकी स्पीड रही होगी वो कितनी होगी। सो स्टूडेंट्स ऐसे क्वेश्चन में हमेशा याद रखना यहां पर आपको डिस्टेंस इक्वल नहीं दिया है, ठीक है। एवरेज स्पीड के दो तरह के क्वेश्चन आएंगे हमेशा। एक पहले टाइप का होगा जिसमें डिस्टेंस बराबर दिया होगा, जैसे अगर वो ऑफिस से घर गया और फिर घर से ऑफिस आया, ठीक है, तो उसमें क्या होता है कि बराबर डिस्टेंस उसने ट्रैवल किया। तो ऐसे क्वेश्चन में तो एक फॉर्मूला लगता है जो कि डायरेक्ट फॉर्मूला होगा, जो कि इसी क्लास में आने वाले क्वेश्चन में हम डिस्कस करेंगे। लेकिन अभी यहां पर आप खुद ही देख सकते हैं ये जो डिस्टेंस है वो अलग-अलग है, तो यहां पर आपको लंबे मेथड से ही करना होगा, इसका कोई शॉर्टकट नहीं है। अब करना कैसे है, हमको ये बात पता है कि एवरेज स्पीड अगर हमको निकालनी है तो उसका एक फॉर्मूला होता है total distance, total distance upon total time, ठीक है। तो जितना भी टोटल डिस्टेंस उसने ट्रैवल किया है उसको ऊपर लिखना है और जितना भी उसको टोटल टाइम लगा उसको नीचे लिखना है। अब स्टूडेंट्स यहां पर हमको टोटल डिस्टेंस तो पता है, टोटल डिस्टेंस तो सीधा सीधा क्वेश्चन में दिया हुआ है कि पहले थर्टी किलोमीटर ट्रैवल किया उसने और उसके बाद फोर्टी किलोमीटर ट्रैवल किया, तो टोटल हो गया सेवेंटी किलोमीटर। तो आधी चीज तो हमारे पास पहले से ही है। लेकिन अगर हम टोटल टाइम की बात करें तो टोटल टाइम हमको नहीं दिया हुआ है, हालांकि जो सेकंड पार्ट है जर्नी का उसका टाइम हमको दिया हुआ है। इसका मतलब पांच घंटे तो दिए हैं, लेकिन फर्स्ट पार्ट का तो हमको टाइम निकालना पड़ेगा। फर्स्ट पार्ट का टाइम बड़े आराम से निकल जाएगा, ये लो डिस्टेंस अपॉन स्पीड कर दो, कर सकते हैं ना, तो टाइम निकल जाएगा, तो क्या मुश्किल है। तो डिस्टेंस अपॉन स्पीड करने पे आपका जो टाइम आएगा वो आ जाएगा थर्टी अपॉन सिक्स, मतलब इसमें भी पांच घंटे ही लगे उसको, ठीक है। तो पांच घंटे वहां लगे सेकंड पार्ट में और पांच घंटे फर्स्ट पार्ट में लगे, तो टोटल कितना हो गया दस घंटे, ठीक है, दस घंटे उसको टोटल लग गए। अब स्टूडेंट्स इस फॉर्मूले में आपको वैल्यूज पुट करनी है, तो बड़ी सिंपल तरीके से आपका आंसर आ जाएगा average speed is equal to seventy upon ten, जो कि हो गया सात किलोमीटर पर आवर। तो एवरेज स्पीड उसकी जो रही थी सेवन किलोमीटर पर आवर रही थी, option number B correct answer. Clear है? स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर अगला क्वेश्चन।
स्टूडेंट्स क्वेश्चन थ्री देखेंगे। A man completes half of his journey at six kilometre per hour. तो यहाँ पर आपको दिया हुआ है, पूरा डिस्टेंस नहीं दिया, लेकिन उन्होंने बता दिया है कि जितनी जर्नी है उसका आधा पार्ट जो है वो इस स्पीड पे उसने कवर किया, और जो रिमेनिंग हाफ है मतलब बचा हुआ जो आधा पार्ट है उसको इस स्पीड पे कवर किया। तो इसका मतलब यहाँ पर हम थ्योरम का यूज कर सकते हैं स्टूडेंट्स। कैसे? क्योंकि आधा आधा इसका मतलब है कि है तो बराबर ना, तो जब भी डिस्टेंस बराबर हो तो इसमें नॉर्मल तरीके से आप फॉर्मूला यूज करके आंसर निकाल सकते हैं। आपको एवरेज स्पीड निकालनी है तो बड़ा बेसिक सा फॉर्मूला होता है स्टूडेंट्स। एवरेज स्पीड निकालने के लिए आपको क्या करना है, two x y upon x plus y वाला फॉर्मूला लगाना है, जहां पे एक्स की वैल्यू है जो पहली स्पीड दी है और वाई की वैल्यू है जो दूसरी स्पीड दी है। तो एक्स की जगह आपको सिक्स किलोमीटर पर आवर पुट करना है और वाई की जगह आपको three kilometre per hour put करना है। सो, जल्दी से फॉर्मूले में लगा देते हैं। तो ये हो गया six multiply by three upon six plus three क्या होता है, नाइन होता है। अब इसको आप काट दीजिए, तो यहाँ पे थ्री आ गया, ये आ गया टू, तो four kilometres per hour average speed है। ठीक है, तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर। इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर अगला क्वेश्चन करते हैं। स्टूडेंट्स क्वेश्चन फोर देखेंगे। A man completes half of his journey at 15 kilometer per hour and the remaining half in 10 kilometer per hour. तो बिल्कुल सेम क्वेश्चन है पिछले क्वेश्चन जैसा। इतना याद रखना है स्टूडेंट्स, ये जो थ्योरम है ये दो तरह के क्वेश्चन में लगती है। ठीक है, कौन कौन से? मान लेते हैं कि एक आदमी पॉइंट ए से पॉइंट बी की तरफ गया और उसके बाद पॉइंट सी की तरफ गया, और क्वेश्चन में गिवन है कि ये जो डिस्टेंस है ए और बी के बीच में और बी और सी के बीच में बराबर है। ठीक है, और इसकी स्पीड आपको दी हुई है एक्स किलोमीटर पर आवर, यहाँ पे ए से बी पे जाने के लिए और बी से सी पे जाने के लिए आपको दिया हुआ है वाई किलोमीटर पर आवर। तो आपको ये समझ लेना है कि इस ऐसे क्वेश्चन में वो थ्योरम लगेगी। दूसरी तरीके का क्वेश्चन क्या होता है स्टूडेंट्स, यहाँ पर पॉइंट ए है, यहाँ पर पॉइंट बी है, तो पहले पॉइंट ए से बी की तरफ गया एक्स किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, और फिर बी से ए की तरफ आया वाई किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। तो ऐसे में भी आप देख सकते हैं डिस्टेंस बराबर है, तो ऐसे में भी आप थ्योरम यूज कर सकते हैं। क्लियर? तो इस क्वेश्चन को आपको होमवर्क करना है स्टूडेंट्स, ऑप्शंस आपके सामने हैं, जो भी आपका आंसर आता है कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिएगा और अपना आंसर चेक कराइएगा। सो स्टूडेंट्स इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर एक लास्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। तो स्टूडेंट्स क्वेश्चन फाइव की तरफ बढ़ते हैं। ये थोड़ा नया क्वेश्चन है, इसमें एवरेज स्पीड के बारे में नहीं है, लेकिन फिर भी इसमें एक नई चीज दी हुई है, और ये वैसे तो नई चीज नहीं है क्योंकि मैंने आपको पहले ही बताई हुई है। ठीक है, तो यहाँ देखिए the speed of A and B are in the ratio three to four. तो याद रखना स्टूडेंट्स, जब भी स्पीड की आपको रेशो दे दें तो आप समझ लेना कि आपको टाइम की रेशो भी दी हुई है। ठीक है ना, जब स्पीड की रेशो दे दें तो आप समझ लेना टाइम की रेशो भी दी हुई है, और टाइम की रेशो कैसे होती है, इसका उल्टा कर दो बस। तो पहली चीज तो ये समझ लो, जब भी रेशो दी होगी ना तो उसका उल्टा कर दिया करो। और क्यों उल्टा किया है ये मैंने आपको कई बार बताया है। अब देखिए यहाँ पर कम स्पीड है इसकी और इसकी स्पीड ज्यादा है, तो कम स्पीड है तो टाइम ज्यादा लेगा, ज्यादा स्पीड है तो टाइम कम लेगा, ठीक है। तो ऐसे चलता है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। A takes 20 minutes more than B to reach the destination. तो अब यहाँ पे है ना, इनके बीच में एक रिलेशन दिया हुआ है। उन्होंने बोला है कि इन दोनों के बीच में जो गैप है वो है 20 मिनट का, है ना, क्योंकि ये इतने टाइम में पहुंच जाता है, ये इतने टाइम में पहुंच जाता है, इन दोनों के बीच का जो गैप है वो 20 मिनट दिया हुआ है। तो ये रिलेशन हमारे लिए काफी है। अब किस लिए काफी है देखिए स्टूडेंट्स, यहां पर मैं ये लिख सकता हूं, ये जो 20 मिनट्स दिया हुआ है इसका मतलब four x minus three x is equal to twenty minutes, जिसको मैं घंटे में चेंज करूंगा 60 करके, क्योंकि सब कुछ आर में चेंज करते हैं ना, ठीक है। तो ये देखो इन दोनों के बीच का जो गैप है वही तो 20 मिनट्स दे रखा है। अब इसका मतलब मैं x की वैल्यू यहां पे निकाल सकता हूं, ये हो गया वन बाई थ्री, ठीक है। अब यहां पे फोर माइनस थ्री एक्स तो x ही हो गया, तो इसका मतलब वन बाई थ्री आवर्स, मतलब एक बटा तीन घंटे। सो अब स्टूडेंट्स यहां पर जो x है वो आंसर नहीं है, क्योंकि हमको क्या निकालना है क्वेश्चन में, पूछा है in what time does A, अच्छा यहां पे है ना आ हटा के ए लिख देना, ठीक है ना, ए रीच द डेस्टिनेशन। तो जो पहला आदमी था वो कितनी देर में अपने डेस्टिनेशन पे पहुंचेगा। तो स्टूडेंट्स अगर हम देखें टाइम के बारे में ही पूछा है ना, यहाँ पे लिखा है इन व्हाट टाइम, तो टाइम पूछा है, इसका मतलब यही आंसर छुपा हुआ है हमारा। और कौन सा है भाई, ए वाला जो है वो तो 4 है ना, तो बस आपको क्या करना है, फोर एक्स की वैल्यू निकाल देनी है, फोर मल्टीप्लाई बाय एक्स की वैल्यू वन बाई थ्री, तो ये हो जाएगा फोर बाई थ्री। इसको अगर हम मिक्स्ड में निकालें तो one, one by three hours, कितना, one, one by three hours, option number A correct है। क्लियर? तो इस तरह से आपको रेशो वाले क्वेश्चन करने हैं, हमेशा याद रखना। तो आज की क्लास में हमने एवरेज और रेशो से, अ, जितने भी क्वेश्चन थे वो अच्छे से कर लिए हैं। आई होप आपको समझ आए। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद मैं वीडियो कंक्लूड करता हूँ। सो स्टूडेंट्स यहाँ पे खत्म होता है हमारा Time and Distance का ये पार्ट। आई होप इस पार्ट में कराए गए सारे क्वेश्चंस आपको क्लियर हैं और कोई भी डाउट नहीं है। बहुत जल्द मिलते हैं अपने अगले पार्ट में। Till then students, take very good care of yourselves. Have a nice time. God bless you. Bye bye.